नमस्कार मैं हूँ जारा शुरुआत बुलेटिन की करेंगे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने रविवार को विश्विख्यात खेल उकरलों का उतकाद बादन करने वाले मेरट को बड़ी सौगाद दी यहाँ पर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी मौसम खराब होने की वजह से हवाई मार्क के बज़ाए साड़क मार्क से मेरट पहुँचे इस दौरान प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के सर्धना में मेजर ध्यानचंद खेल विश्विद्याले का उन्होंने शिलान्यास किया पीम मोदी ने बटन दबा कर मेजर ध्यानचंद खेल विश्विद्याले का शिलान्यास किया इस अफसर पर उन्होंने खेल प्रदर्शनी का वलोकन करने के साथ कुछ उपकरणों पर अपना हाथ भी आजमाया करीब 700 करोड की लागत से तैयार होने वाले इस विश्विद्याले को धाई वर्ष में तैयार करने का लक्ष है CM योगी अदितिनात ने इस मौके पर प्रदार मंत्री नरेंद्र मोदी का भार जताते हुए PM के सडक मार्क से नई दिल्ली से मेरट जाने का जिक्र किया मुख्यमंत्री ने कहा कि प्रदेश के पहले खेल विश्विद्याले का नाम मेजर ध्यांचन के नाम पर रखा गया है उत्तर प्रदेश सरकार ने टोकियो ओलंपिक और पैरलंपिक में उतकरश्ट प्रदर्शन करने वाले खिलाडियों का सम्मान किया वहीं इस मौके पर प्रदार मंत्री ने जुनसभा को संबोधित किया प्रदार मंत्री ने अपराद और विकासकारियों को लेकर विपक्ष पर जमकर निशानत साधा प्रदार मंत्री ने कहा कि पहले मेरट में माफिया अपना खेल खेलते थे उन्होंने कहा कि पहले की सरकारों की वज़व से मेरट से पलायन हुआ और पहले की सरकार में अपराधी यहां खेल खेलते थे लोग भूल नहीं सकते कि उनके घर जला दिये गए थे इस युनिवर्सिटी का नाम मेजर ज्यान चिंजी से जुड़ जाता है तो उनका पराक्रम तो प्रेणा देता ही है लेकिन उनके नाम में भी एक संदेश है उनके नाम में जो सब्द है ध्यान बिना ध्यान के इंद्रित किये बिना फोकस एक्टिविटी किये कभी भी सबलता नहीं मिल्कली में आपने देखा होगा अधनिये प्रणान मंत्री जी के मार्ग दर्शन में सांसत खेल प्रतिश्परदाद देश के हर संसदिय चेतर में हुआ ग्रामीन अस्तर से लेकर के जन्पद अस्तर तक हजारों खिलाडी एक एक संसदिय चेतर में अलग लग खेलों में उन्होंने अपने आपको आगे बढ़ाने का एक आउसर देखा सपाद्यक्ष अखिलेश यादव रविवार को लखनों में विजरतियात्रा लेकर निकले और इसकड़ी में उन्होंने जिले में कई जगों पर सपागारे करताओं को संबोधित किया महरा कला गाउ में उन्होंने वैदिक मंत्रोचार के साथ भगबान परशुराम की मूर्थी का नावरण किया है परशुराम का फरसा और सट फुट का है नावरण के दौरान 551 वेद पाठाक मंत्रोचार कर रहे हैं अखिलेश यादव ने अपने संबोधन में कहा कि नया व लगबक साड़े चार साल से ज्यादा समय तक उत्तर प्रदेश की जनता को दुख तकलीफ और परिशानी मिली है उन्होंने कहा कि हमारे नौजवानों को नौकरी और रोजगार मिलना चाहिए था लेकिन नहीं मिला अखिलेश यादव ने कहा कि जैन समाज अल्क संख्यक है ये समाज मिहनती है इस समाज का शोशन किया जा रहा है छापे की कारवाई भी इसी शोशन का एक हिस्सा है उन्होंने कहा कि सपा की सरकार बनने पर हर समाज और हर वर्ग को साथ लेकर प्रदेश का विकास किया जाएगा अगर ये इस्ट्यूशन बन जाता ये सरसा बन जाती यहाँ भी बच्चों को पढ़ने का मौका मिल जाता लेकिन बाबा मुख्यमंती ने इसको बनने का काम नहीं दिया ये केबल विकास के दुश्मन नहीं है ये अल्ग संकों के भी दुश्मन है और ये बात मैं इसलिए कहता हूँ अल्ग संकों के दुश्मन जिस समय ये सरकार में आए पूले दिल्ली की लोग समामे और उत्टबलेस की बिधान समामे बैटने के लिए एंगलो इंडियन करती नहीं है